अगर आपकी class 8 की बुक ये है, ठीक है, kid wiz class 8, और अगर आप इस चैप्टर को याद करना चाहते हैं baseball बिना रटे, एक स्टोरी के फॉर्मेट में पूरा चैप्टर मैं आपको रटवा दूंगा, मतलब याद करवा दूंगा, आपको कोई एफर्ट लेने की जरूरत नहीं है, मेरे पे छोड़ दीजिए। बस आप कुछ मिनटों के लिए मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए और मेरी गारंटी है आपसे कि ये दसों क्वेश्चन का आंसर आपके दिमाग में ऐसे फिट हो जाएगा कि भुलाना मुश्किल हो जाएगा आपके लिए खुद ही। विश्वास नहीं हो रहा? चलिए मेरे साथ वीडियो बने रहिए और मेरी गारंटी है वीडियो के एंडिंग तक आपको ये दसों क्वेश्चन आपके दिमाग में एकदम फिट कर दूंगा मैं। चलिए,
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
तो अपनी स्टोरी कुछ ऐसे स्टार्ट हो रही है। एक लड़का था टेप नाम का, ठीक है, तो एक दिन ऐसे ही सोने से पहले इसको मन कर रहा था मूवी देखने का, तो ये मूवी देखने लगा। बट ये क्या किया कि एक ही मूवी को, ठीक है, 9 बार देख लिया। और वो मूवी कौन सी थी? वो मूवी थी प्लेयर्स। ये मूवी जो है प्लेयर्स, ये है अभिषेक बच्चन की, ठीक है, और इस मूवी का पोस्टर ये रहा। तो ये टेप भाई रात भर मूवी देखा प्लेयर्स, ठीक है, और इससे हमारा कवर होता है पहला क्वेश्चन का आंसर। अपना पहला क्वेश्चन था how many players are there in each team, तो इसका सही आंसर है 9। There are 9 players in each team. तो वो टेप लड़का 9 बार प्लेयर मूवी देखा, तो 9 प्लेयर इन ईच टीम। चलिए तब हम लोग आगे बढ़ते हैं स्टोरी में। तो अब हमारी स्टोरी में आगे ये हुआ कि जब इसने 9 बार मूवी देखी तो सुबह हो गई, रात भर मूवी देखा 9 बार तो सुबह हो गया, ठीक है। तो सुबह क्या हुआ, उसकी मम्मी, ठीक है ना, उसके रूम में आई और जब उसको देखी तो देखी ये तो रात भर मूवी देखा है, पूरी आंख इसकी लाल हो गई थी, भारी भारी हो गई थी। तो मम्मी समझ गई रात भर सोया नहीं है। अब मम्मी को आ गया गुस्सा, और मम्मी को इतना गुस्सा है तो मम्मी क्या की इसकी कि बैम्बू लेके आई। बैम्बू को हिंदी में कहते हैं बांस, ठीक है, बांस, समझ रहे हो ना। और उससे इसको 4 बार मारी, एकदम कस के पिटाई पड़ा इसको। इसको अपनी गलती का एहसास हो गया होगा, इतना कस के पिटाई पड़ा इसको। बट इस पिटाई से हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कवर हो गया, जो कि है ये। ये जो क्वेश्चन है how many bases are there, ठीक है, तो इसको इसकी मम्मी 4 बार बांस से मारी, 4 बांस, 4 bases, so there are 4 bases, ठीक है, इसे ये क्वेश्चन कवर हो गया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इतनी पिटाई करने के बाद भी अभी इनकी मम्मी का गुस्सा शांत नहीं हुआ। अब रात भर जग के मूवी देखा था तो गुस्सा आना तो जायज बात है। तो अब इसकी मम्मी ने क्या किया, एक और पनिशमेंट दिया कि 9 दिन तक, ठीक है, तुम कोई भी गेम्स नहीं खेलोगे, सब बंद, ये तुम्हारी पनिशमेंट है कि नेक्स्ट टाइम तुम ऐसा नहीं करो, ठीक है। तो 9 दिन तक इसकी सारी गेम को बंद कर दिया गया। बट इसी से हमारा एक नेक्स्ट क्वेश्चन भी कवर होता है, जो कि है ये, how many innings are there in a game. तो इसका 9 दिन के लिए सारी गेम्स बंद हुई, तो दिन इन, इन आ रहा है ना वैसे innings, so there are 9 innings in a game and इनकी 9 दिन के लिए सारी गेम को बंद कर दिया गया। सिमिलैरिटी है, ऐसे ये याद रहेगा। ओके, चलिए तब आगे बढ़ते हैं। टेप को जो पिटाई पड़ी थी तो उसको बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, तो उसने सोचा कि नेक्स्ट टाइम इसी बात से हमें पिटाई ना पड़े, इसलिए वो क्या किया कि वो बेस को, बाँस को उठाया, ठीक है, और अपने घर से 90 फीट दूर गया और वहाँ जाके उसको हाइड कर दिया, मतलब उस बाँस को छुपा दिया कि उसकी मम्मी को ना मिले नेक्स्ट टाइम और उसको पिटाई नहीं पड़े, और घर से 90 फीट दूर जाके छुपाया। तो इसी से हमारा एक और क्वेश्चन कवर हो रहा है, जो कि है ये, what is the distance between each base. तो उस बेस को टेप ने घर से 90 फीट दूर जाके छुपाया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर है 90। इसको याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। जब बेस घर वापस आ रहा था बाँस छुपा के, तब उसकी मम्मी ने उसको फिर देख लिया और उसकी मम्मी उसको ना बाँस ले जाते हुए भी देख ली थी हल्का सा। तब उनको कंफर्म हो गया कि ये बाँस कहीं घर से दूर फेंक आया और उसकी मम्मी को फिर गुस्सा आ गया। बट ऑलरेडी उसको पिटाई कर चुकी थी मम्मी, तब फिर से मारने का मन था नहीं। तो उसकी मम्मी ने क्या किया इस बार, उसका जो घर था टेप का, उसमें एक कमरा था, ठीक है। तो वो जो कमरा था ना, वो 4 उसका ब्रेथ था और 6 फीट उसका लेंथ था। 4 फीट ब्रेथ था और 6 फीट लेंथ था। इस कमरा के अंदर टेप को बंद कर दिया और ये उसकी पनिशमेंट थी, ठीक है। अब इसी से हम लोग का एक क्वेश्चन कवर हो गया। ये जो क्वेश्चन है, what is the size of batters box. तो जिस बॉक्स में, जिस कमरा में बंद किया गया था टेप को, उसका साइज क्या था, अभी जस्ट मैंने आपको बताया, 4 फीट एंड 6 फीट। सो इसका आंसर 4 फीट एंड 6 फीट। इसको हल्का सा ध्यान रखिएगा। चलिए तब आगे बढ़ते हैं। आप मेरे चैनल के कुछ और वीडियोस को भी एक्सप्लोर कर सकते हैं, जैसे कि अगर आप पीरियोडिक टेबल के फर्स्ट 20 एलिमेंट्स को याद करना चाहते हैं, वो भी एक स्टोरी की फॉर्मेट में, तो ये वीडियो रही आपके लिए। ये वाली फर्स्ट 20 एलिमेंट्स, एक जी टी ए 5 की स्टोरी की मदद से मैंने पूरा पीरियोडिक टेबल के फर्स्ट 20 एलिमेंट्स एकदम मस्त याद करा दिया आपको। आप चाहे तो इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। तो जिस रूम में टेप को उसकी मम्मी ने बंद किया था, ठीक है ना, उस रूम में एक विंडो थी और टेप एक बहुत बड़ा गलती करने जा रहा था, जो अगर मैं होता तो मैं उसको रोक लेता, बट मैं आप सभी को रोक रहा हूँ, आप लोग कभी ऐसा मत कीजिएगा जो अभी टेप किया, ठीक है ना। मैं बता रहा हूँ मैंने क्या किया। वो, वो क्या सोचा ना कि हम इस विंडो से बाहर निकल जाएँगे और हम आराम से एंजॉय करेंगे नॉर्मल।
और ये रूम था ना सेकंड फ्लोर पे, ये ग्राउंड फ्लोर पे तो था नहीं जो आराम से निकल जाता है ये भाई, बट इसको समझ में आ नहीं रही थी बात। तो ये इसने कोशिश किया निकलने का, इसका पैर हो गया स्लिप और ये सीधे नीचे गिर गया। इसको लग गई बहुत तेज चोट। जब इस नीचे गिरा तो चिल्लाया इसने कि चोट लग गई, तो उसके मम्मी पापा आए, इसको हॉस्पिटल लेके गए। हॉस्पिटल में जब डॉक्टर ने देखा, इसका इलाज हुआ, तो इसको टोटल 108 स्टिचेस लगी। समझ रहे हैं ना आप, 108 स्टिचेस, इतना तेज इसको चोट लगी थी। अब इसी से पर हम लोग का एक और क्वेश्चन कवर हो गया। ये जो क्वेश्चन है, how many stitches does a baseball have, इसका आंसर है 108। तो टेप को लगी थी 108 स्टिचेस, उसी हिसाब से बेसबॉल के भी होते हैं 108 स्टिचेस। ओके, इसको ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। जितने नंबर्स वाले डेटा थे हम लोग कवर कर चुके हैं। अब बढ़ते हैं कुछ कंसेप्ट्स की तरफ। तो ये बेसबॉल फील्ड का एक व्यू है, ठीक है। तो अब हम लोग चलते हैं, थोड़ा जूम इन करते हैं, पास चलते हैं थोड़ा मतलब। तो ये देखिए यहाँ पे ये जो आदमी है ये बॉल फेंकेगा, ठीक है, ये ओके, ये बॉल फेंकेगा। यहाँ पे ये जो है बैटिंग कर रहा है और उसके पीछे एक आदमी खड़ा है। तो होता क्या है कि अगर ये बॉल मिस करता है तो ये पीछे वाला आदमी पकड़ लेता है उसको, ओके। तब अब यहाँ पे क्या सीन है कि हमारा एक क्वेश्चन है कि जो बैटर के पीछे खड़ा रहता है उसको क्या कहते हैं। तो सीधा सा बात है, जो बॉल कैच कर रहा है, ठीक है ना, वहां से ये आदमी बॉल फेंक रहा है और ये आदमी कैच कर रहा है, तो इसको क्या कहेंगे, कैचर कहेंगे। इससे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कवर हो गया जो कि है ये, who is the person sitting behind the batter. Batter के पीछे कौन बैठा रहता है? एक्चुअली वो पूरा खड़ा नहीं रहता, वो हल्का झुका रहता है, ठीक है ना, कि बॉल पकड़ने का एक पोस्चर बने सही, इसीलिए उसको हम लोग क्या कहते हैं, अभी जस्ट देखे हम लोग, कैचर, ठीक है। चलिए तब आगे बढ़ते हैं। तब जो अगला कंसेप्ट है हम लोग का वो रिलेटेड टू होम रन है। तो होम रन दो तीन तरह के होते हैं, ठीक है, बट अभी सबसे बेसिक वाला हम लोग डिस्कस करते हैं। तो देखिए होता क्या है, जैसे ये जो बॉलर है बॉल फेंका, ठीक है, और बैटर बॉल को मारा, ठीक है, और अगर वो बॉल मारने के बाद फील्ड के बाहर चला जाए, ठीक है ना, फील्ड के बाहर चला जाए, तो क्या होगा कि बैटर के पास अब बहुत ज्यादा टाइम है, वो अपना बेस से स्टार्ट करके चारों बेस से घूम के वापस आराम से अपना जगह पे वापस आ सकता है, ठीक है ना, इसीलिए इसको होम रन कहा जाता है। बेसिकली जैसे फील्ड के बाहर गया बॉल, उसके पास बहुत टाइम है, वो आराम से घूम के वापस आ जाएगा, इसीलिए फील्ड के बाहर जाना को डायरेक्टली होम रन डिक्लेयर कर दिया जाता है। ओके, तो ये जो क्वेश्चन था व्हाट इज होम रन, इसका करेक्ट आंसर है ये वाला, a ball that is hit completely out of the four field of play. Okay, चलिए इसको ध्यान रखिएगा। अब आगे बढ़ा जाए। अगला जो कंसेप्ट है वो रिलेटेड है एक परफेक्ट गेम से। ओके, तो एक बेसबॉल में एकदम बेसिक डेफिनेशन में एक परफेक्ट गेम क्या होता है, ठीक है। तो देखिए होता क्या है कि परफेक्ट गेम तब बोला जाता है, आपके बुक का डेफिनेशन को भी मैं मद्देनजर रखते हुए बता रहा हूँ आपको कि आपको एग्जाम में याद रहे, ठीक है। तो एक ही पिचर, ये जो बॉल फेंकता है इसको पिचर कहते हैं, ठीक है। तो एक ही पिचर पूरा गेम भर पिचिंग करे, ठीक है, और ये जो बैटर है वो ऐसा पिच फेंके बार बार कि ये बैटर अपना फर्स्ट बेस तक एक बार भी ना जा पाए पूरा गेम भर में। मतलब कि ये बैटर यहाँ से हिल ही नहीं पाए। तो ये कैसे होगा? वो बॉल फेंका तुरंत इसने कैच कर लिया, या वो बॉल फेंका इसी ने कैच कर लिया, या वो बॉल फेंका और उसको उतना टाइम नहीं मिला कि वो यहाँ से यहाँ जा पाए। बहुत सारे केसेस हो सकते हैं, ठीक है ना। तो मतलब यही हुआ, पूरा गेम भर में एक पिचर पिचिंग करे और वो बैटर या जो भी बैटर आए वो फर्स्ट बेस तक एक बार भी ना जा पाए, तब कहते हैं उसको एक परफेक्ट गेम। और आइए ये क्वेश्चन को आपके बुक में भी देख लेते हैं। What is a perfect game? A single player pitches throughout the game without allowing the opposing team to reach the first base. तब हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। हमारा लास्ट क्वेश्चन है what is a south paw, ठीक है। तो चलिए मैं आपको जल्दी से एक्सप्लेन करता हूँ कि ये होता क्या है। तब आप लोग तो इससे फेमिलियर ही होगी, डायरेक्शन है नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। इसको मैं थोड़ा सा घुमा दिया हूँ एंटी क्लॉकवाइज, तो समझाने में इजी होगा, ठीक है। तो चलिए देखिए होता क्या है ना कि जो बेसबॉल फील्ड होता है, ठीक है, जो बेसबॉल फील्ड होता है उसको थोड़ा ऐसे डिजाइन किया जाता है, मतलब उसको डायरेक्शन ऐसी रखी जाती है कि जब थोड़ा दोपहर हो जाए, ठीक है ना, तो ये बैटर को बैटिंग करने में दिक्कत ना आए, इसीलिए वेस्ट रखा जाता है उसके पीछे। जब दोपहर होगा तो सन किधर आएगा, ईस्ट से सुबह निकलता है सन और वेस्ट में इस साइड आएगा, ठीक है। तो जब ये बैटिंग कर रहा होगा तो सन इसके आंख में डायरेक्ट नहीं लग रहा होगा, क्योंकि इसके पीठ साइड लग रहा होगा, समझ रहे हैं ना बात। जब ये डायरेक्शन हो गया बेसबॉल ग्राउंड का, अब ये जो बंदा यहाँ पे बॉल फेंक रहा है, जो पिचर है, ठीक है ना, अगर वो लेफ्ट हैंडेड है, मतलब वो सारा काम अपना लेफ्ट हैंड से करता है, या वो लेफ्ट हैंड से बॉल फेंकता है, तब उसका लेफ्ट हैंड बॉल फेंकने टाइम कहाँ पे होगा, किस डायरेक्शन में होगा, वो होगा साउथ के डायरेक्शन में। तो इसीलिए जो कि साउथ पॉ मतलब क्या होता है, लेफ्ट हैंडेड पिचर, ये याद रखिएगा। आपको मैं डायरेक्शन भी दिखा दिया बना के, तो बस आपको यहाँ पे क्या ध्यान रखना है, जो पिचर जब बॉल फेंकेगा अगर वो लेफ्ट हैंडेड है तो जब वो बॉल फेंक रहा होगा तो वो लेफ्ट हैंड से फेंक रहा होगा, उसका लेफ्ट हैंड होगा साउथ डायरेक्शन में, तो साउथ पाव क्या हुआ, लेफ्ट हैंडेड पिचर। अगर आप किसी और टॉपिक की इसी तरह की वीडियो रिक्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप मेरे को मेरा Instagram आईडी पर डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा।
और नहीं तो आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं वो भी देख लूंगा, ठीक है। और मैं कोशिश करूंगा जल्द से जल्द और वीडियो इसी तरह की लाने की। वैसे GK की इसके आगे की चैप्टर्स की वीडियो आने वाली है, तो अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं और नोटिफिकेशन चाहते हैं अगर उस वीडियो की, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। लाइक करने से मेरे को अच्छा लगेगा, सब्सक्राइब करने से आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी, ठीक है। चलिए तो अपना ध्यान रखिए, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.